Dear students of class 12th English Literature, today in this lecture 1 Hindi version lecture, our topic is The Homecoming that is written by Rabindranath Tagore. Students, जैसा कि ये चैप्टर का नाम आपने देखा The Home_Coming, और जिसका शाब्दिक अर्थ निकल करके आता है घर लौटना। स्टूडेंट्स, इसका आपको शाब्दिक अर्थ नहीं निकालना, इसका आपको भाव निकालना है। एक फ्रेज से आपने सुना होगा to bring home. To bring home का मतलब होता है टू अंडरस्टैंड समथिंग क्लियरली। जो आपकी गलतफहमी है उसका दूर हो जाना और आपको अंततः कोई बात अच्छे तरह से स्पष्ट हो जाना। अर्थात हिंदी में आप कह सकते हैं, आपने सुना होगा लौटकर बुद्धू घर को आए, जिसका मतलब निकल कर आता है कि, कि बात वो अब समझ में आ गई जो पहले नहीं आई थी। स्टूडेंट्स, तो इस तरह से जो रविंद्रनाथ टैगोर हैं वो उन सोशल इश्यूज़ को उठाते हैं मिडिल क्लास की फैमिलीज़ के, जो बड़े ही व्यवहारिक हैं। तो यहाँ पर इस स्टोरी में हम जानेंगे कि किस समाज के पहलू को उन्होंने यहाँ पर उठाया है। आइए थोड़ा सा जान लेते हैं रविंद्रनाथ टैगोर जी के बारे में। स्टूडेंट्स, रविंद्रनाथ टैगोर जाने जाते थे बंगाली पोएट के रूप में। वह फर्स्ट एशियन व्यक्ति थे जिन्होंने नोबेल प्राइज़ फॉर लिटरेचर और 1913 में हासिल किया अपने कलेक्शन गीतांजलि के लिए। स्टूडेंट्स, उनका नाम निकनेम राबी या रोबी कह सकते हैं था, और वह फोर्टीन चिल्ड्रन में सबसे यंगेस्ट बच्चे थे अपने परिवार में। स्टूडेंट्स, उन्होंने सोशल इश्यूज़ को उठाया और अपने इस स्टोरी में जो कि एक टीनेजर बॉय है, बॉयहुड उसकी एज चल रही है, वो लड़कपन में है। अब लड़कपन में एक लड़के के साथ क्या लोगों की सोच होती है, उसकी अपनी क्या सोच होती है, आइए इस चैप्टर में देखते हैं। स्टूडेंट्स, मैं हूं एम रहमान और आप अटेंड कर रहे हैं Oracy classes of English language. Please अपने सिलेबस से रिलेटेड सभी चैप्टर्स को, ग्रामर हो या लिटरेचर हो, जानने और सबसे पहले लेक्चर्स को अंडरस्टैंड करने के लिए सब्सक्राइब कीजिए हमारे channel Oracy classes of English language. Please like कीजिए अगर आपको हमारे लेक्चर समझ आते हैं, share कीजिए और comment कीजिए। आइए शुरू करते हैं आज का topic The Home_Coming lecture 1। Students, इसका जो मेन कैरेक्टर है वो आप देखेंगे कि एक बच्चा है जो कि बॉयहुड एज में है वह है फटीक। इसमें हम जानते हैं कि फटीक चक्रवर्ती किस तरह से अपनी एक्टिविटीज़ में बहुत तेज़ है और दूसरों को भी उन कार्यों के लिए उकसा लेता है जैसा वह खुद चाहता है। और स्टूडेंट्स, ऐसा व्यक्ति जो दूसरों को निर्देशित करके अपने साथ एक ग्रुप बना सकता है वही लीडर कहलाता है। अब ये लीडर अगर नकारात्मक रास्ते में चला जाए तो यह एक गंभीर समस्या क्रिएट कर देता है। आइए देखते हैं फटीक चक्रवर्ती के साथ। Phatik Chakraborty was ring leader among the boys of the village. Phatik Chakraborty अपने गांव के लड़कों का रिंग लीडर था। स्टूडेंट्स, रिंग लीडर का मतलब है कि वह उनका नेता था। यहाँ पर नेता का मतलब किसी पॉलिटिकल लीडर से बात होना नहीं है। वह उनका, उनकी अगुवाई करता था स्टूडेंट्स, और उनको उस कार्य के लिए उनका नेतृत्व करता था जो वह चाहता था। यहाँ पर आप देखेंगे कि किस तरह की उसकी एक्टिविटीज़ थी। A new mischief got into his head. एक नई शरारत उसके दिमाग में आती थी। There was a heavy log lying on the mud flat of the river waiting to be shaped into a mast for a boat. नई चीज़ें देख करके उसके दिमाग में नई नई बातें आती थीं और जिस तरह से ये सेंटेंस को आप अंडरस्टैंड कर रहे हैं कि वहाँ पर एक भारी लट्ठा लाइंग पड़ा हुआ था मड फ्लैट, सीधे समतल आ, नदी की कीचड़ में, waiting to be shaped into mast, जो इंतज़ार कर रहा था कि बच्चे उसको मास्ट बना करके एक बोट के लिए, अर्थात जिसको नाव का रूप लेकर के बच्चे खेलें। स्टूडेंट्स, तो यहाँ पर आप राइटर की जो राइटिंग स्टाइल है उसको भी देख सकते हैं। राइटर लिख रहे हैं waiting to be shaped into a mast. तो यहाँ पर आप देख रहे हैं कि जो सेंटेंस सीधे से इस तरह लिखा जा सकता था, he thought of making this log into a mast. उन्होंने इसको बहुत ही आर्टिस्टिकली, बहुत ही कलात्मक रूप में सेंटेंस को लिखा है। वहाँ पर एक लट्ठा कीचड़ में समतल भूमि पर पड़ा हुआ था जो कि इंतज़ार कर रहा था अपने आप को मास्ट के रूप में लेकर के एक नौका में प्रयोग किए जाने के लिए, अर्थात वे उससे नाव नाव खेल सकते थे। He decided that they should all work together to shift the log. और क्योंकि वह बच्चों का नेतृत्व करता था, बच्चे उसके कहने पर चलते थे, उसके अंदर अच्छी लीडरशिप क्वालिटीज़ थीं, तो उसने बच्चों को इस बात के लिए तैयार कर लिया कि वह इस लॉग को मेन फोर्स अपनी शक्ति के द्वारा फ्रॉम इट्स प्लेस इस जगह से हटाएंगे, एंड रोल इट अवे, और यहाँ से इसे आगे ले जाएंगे। The owner of the log would be angry and surprised, और जिस समय इस लकड़ी के लट्ठे का मालिक आएगा तो संभवतः वह बहुत ही नाराज़ होगा और चौंक जाएगा। And they would all enjoy the fun, और वह उन सबको बहुत मज़ा आएगा। स्टूडेंट्स, आपने देखा होगा जितने भी राउडी स्टूडेंट्स होते हैं, बच्चे होते हैं, उनका कोई सोच अपना नहीं होता और वह दूसरों को सता करके थॉटलेसली, विचारहीनता के साथ मज़े लेते हैं। तो यही कुछ ऐसा इसके साथ है, क्योंकि इनकी तर्क शक्ति बिल्कुल नहीं होती और केवल ये एम्यूज़मेंट के लिए एक्ट करते हैं। यहाँ भी वही हुआ। Everyone seconded the proposal. Students, ये सेंटेंस अगर आप अपनी इंग्लिश में यूज़ करें तो बहुत अच्छा सेंटेंस है। एवरीवन सेकेंडेड द प्रपोजल, हर एक ने उस प्रपोजल को अपना लिया, हर एक ने उस प्रपोजल को एक्सेप्ट किया। And it was carried unanimously, और ये काम यूनैनिमसली मीन्स इन यूनिटी, यह काम पूरी यूनिटी के साथ आगे बढ़ाया गया। स्टूडेंट्स, ये जो यूनैनिमसली वर्ड है, ये यूनैनिमसली इस तरह के जितने भी इसके अंदर डार्क वर्ड्स दिए गए हैं, ये सारे वर्ड्स आपको याद करने हैं जो कि इस ईयर बोर्ड एग्जामिनेशन में आपको आने वाले हैं। But just as the fun was about to begin, लेकिन जैसे ही ये फ़न उनका चलने वाला था, Makhan Phatik's younger brother sauntered up. Sauntered up means came there walking, वहाँ पर यूं ही टहलता हुआ आ गया। कौन? माखन फटिक का छोटा भाई। And sat down on the log in front of them, और उनके सामने आकर के वह उस लकड़ी के लट्ठे पर बैठ गया। विदाउट अ वर्ड, और एक भी वर्ड नहीं बोला। द बॉयज़ वर पजल्ड, दूसरे लड़के चौंक गए। फॉर ए मोमेंट, एक क्षण के लिए। He was pushed rather timidly, थोड़ा डर करके, by one of the boys, लड़कों में से एक ने हल्का सा उसको पुश किया, धक्का दिया, थोड़ा डरे हुए होकर, क्योंकि रिंग लीडर उसका बड़ा भाई था। And told to get up, और कहा खड़े हो जाओ, जैसे कि कंधे पर हाथ मार करके बात करते हैं। But he remained quite unconcerned, unconcerned means paying no attention, लेकिन वो तो ऐसे बैठा रहा जैसे उस पर कोई असर ही ना पड़ा हो। स्टूडेंट्स, तो यहाँ पर आप समझ रहे हैं उस पर जैसे कोई असर ही ना पड़ा हो, तो unconcerned. He appeared like a young philosopher meditating on the futility of games. He appeared, ये सेंटेंस स्टूडेंट बहुत समझने वाला है और यहाँ पर सीधे सीधे सेंटेंसेस ना कहकर साइकोलॉजिकली इस बात को कहा गया है। वह he appeared like a young philosopher means he looked like a young philosopher sitting there, वह ऐसा लगता था जैसे कि वहाँ पर एक यंग फिलोसोफर बैठा हुआ हो। Meditating on the futility of games, और वो वहाँ पर बैठ करके जो हमारे गेम्स की निरर्थकता है, निरर्थकता मीन्स कि गेम्स किसी काम के नहीं होते, उसके बारे में सोच रहा हो। अर्थात कहने का मतलब यह है कि फटीक का भाई वहाँ पर बैठ कर के ऐसे विचारमग्न रूप में बैठा था जैसे कि मानो उसे खेलों में कोई दिलचस्पी ना हो। फटीक वॉज फ्यूरियस, बस फटीक को तो इस पर गुस्सा आ गया। फ्यूरियस का मतलब है स्टूडेंट्स यहाँ पर कि वह गुस्से में था। माखन वह तेज चिल्लाया, if you don't get down this minute I will thrash you. Makhan, अगर तुम यहाँ से नहीं उठे तो याद रखना मैं तुम्हें बुरी तरह से पीट डालूंगा। Means I will beat you badly. Makhan not only moved to a more comfortable position, only moved, Makhan के उठने की बात तो थी नहीं, बल्कि माखन तो ये सुन करके और कंफर्टेबली बैठ गया, पोजीशन ले ली। Now if Phatik was to keep his legal dignity, अब यहाँ पर फटीक की ईगो पर बन आई थी कि अगर before the public, public means जो उसके लड़के, उसके फॉलोअर्स वहाँ पर खड़े हुए थे, अगर वे इस बात से पीछे हट जाता तो उसकी जो रीगल डिग्निटी थी, उसकी जो रॉयल डिग्निटी थी, उसका जो शाही स्टाइल था वो गिर जाता। It was clear he ought to carry out his threat, carry out, अब उसके लिए ये बहुत ज़रूरी हो गया था कि वह इस थ्रेट को पूरा करवाए। But this courage failed him at the crisis, लेकिन उसका ये साहस इस मुश्किल समय में, क्राइसिस मुश्किल समय में फेल होता हुआ नज़र आया। His fertile, his fertile brain, students, fertile brain, fertile कहते हैं उपजाऊ को, उसका उपजाऊ दिमाग, यहाँ पर मतलब निकलेगा इसका कि उसके दिमाग में उत्पन्न होने वाले तुरंत युक्तियों ने, विचारों ने उसको सपोर्ट किया। However rapidly seized upon a new maneuver which would discomfit his brother, हालांकि वह इस नए मैनूवर, इस नए एक्शन पर डटा रहा जो कि उसके भाई को discomfit means full of, uh, difficulty कर दे, अर्थात वह अपने इस सोच पर लगातार यह जानते हुए भी कि उसका जो मिशन है वो फेल हो रहा है, वह अपने भाई को डिस्कम्फर्ट देने के प्लानिंग पर डटा रहा। His brother and, uh, afford his brother and afford his followers and added amusement. Students, इस चैप्टर की लैंग्वेज बहुत शानदार है और इस बात ने उसके दोस्तों को अम्यूजमेंट अफोर्ड कराया। It means इस नए तरीके ने फटीक के उसके दोस्तों को एक नया आनंद का और स्रोत दे दिया। He gave the word of command to roll the log. उस, उसने अपने फ्रेंड्स को कमांड दी कि रोग को ज़मीन पर रोल किया जाए। रोल करने का मतलब कि उसको लुढ़काया जाए। एंड माखन ओवर टुगेदर, और माखन चाहे इससे क्यों ना रोल ओवर हो जाए, गिर क्यों ना जाए। माखन हर्ड द ऑर्डर, अब डरने की बारी माखन की थी क्योंकि उसका भाई आदेश दे चुका था। अब माखन को अपनी इज्जत बचानी थी कि वे अगर उठता है तो वह गिर जाएगा और नहीं उठता, नहीं उठता है तो गिर जाएगा, और अगर उठा तो उसकी बात नीची हो जाएगी। अब डिलेमा माखन के साथ था। He and made it a point honour to stick on. अब उसके लिए ये सम्मान की बात थी कि वह इस पर टिका रहे। But he overlooked the fact, लेकिन उसने इस बात को कि बात आ, उनकी मानने पर क्या नुकसान हो सकता था उसको ओवरलुक किया, इग्नोर किया, नज़रअंदाज किया। लाइक दोज, उन लोगों की तरह हु अटेम्प्ट अर्थली फेम, जो थोड़े समय की प्रसिद्धि लेने के लिए अपनी बात को मनवाने के लिए अदर मैटर्स, दूसरी तरह से that there was a peril in it, जो दूसरी तरह से अपनी बातों को मनवाने के लिए थोड़े समय की वाहवाही लूटने के लिए कोशिश करते हैं, वे ये भूल जाते हैं कि there was a peril in it, कि इसके अंदर ख़तरा भी होता है। अब यही काम माखन ने किया और माखन ने उस ख़तरे को मोल ले लिया। माखन ने अपनी जान पर वह ख़तरा बढ़ा लिया जो उसके भाई की तरफ से आने वाला था। Students, the boy began to heave at the log. Heave का मतलब है कि उन लड़कों ने पूरा जोर लगा करके उस लॉग को आगे बढ़ाया। All their might with full power, calling out, चिल्लाते हुए, वन टू थ्री गो, एक दो तीन काम शुरू। एट द वर्ड गो, जैसे ही वर्ड गो बोला गया, द लॉग वेंट, लट्ठा आगे बढ़ गया। And with it went Makhan's philosophy and glory and all, और इस uh, लट्ठे के लुढ़कने के साथ साथ माखन की सारी फिलॉसफी, माखन की सारी वो ग्लोरी जो वो बहादुरी में बैठे हुए थे, वह नष्ट हो गई। Students, now all the other boys shouted themselves hoarse with delight. वह लड़के सारे जो वहाँ पर इकट्ठे थे, हॉर्स मीन्स वह भद्दी हंसी में खुशी से चिल्लाए। But Phatik was a little frightened, अब लेकिन फटीक को थोड़ा डर आ गया था। He knew what was coming, कि उसे पता था कि अब क्या होने वाला है। स्टूडेंट्स, यहाँ पर समझने की बात है कि क्या होने वाला है कि फटीक अब जाकर मम्मी को बताएगा और मम्मी फटीक को पीटेंगी। यानी फटीक ने पहले तो अपने छोटे भाई को इंसल्ट कर दिया क्योंकि उसकी ईगो पर बनाई थी, और अब उसे डर लग रहा था कि घर जाकर क्या होगा। बात है ये। एंड श्योर इनफ, और ये बात बिल्कुल निश्चित थी, Makhan rose from mother earth and mother earth blind as fate. Students, ये लाइन बहुत ही लिटरेरी लाइन है।
माखन उठे धरती माता पर जो पड़े हुए थे, अर्थात जो ज़मीन पर माखन गिर गए थे उससे उठे धरती माता, जो कि सब के लिए एक समान होती है और इतनी निश्चल होती है जैसे कि हमारी किस्मत। मीन्स बिल्कुल इस पर जो प्रयास हैं वो व्यक्ति को ही करने होते हैं। And screaming like the Furies, Furies students वो गॉडेसेस हैं, वो देवियां हैं जो यूनान से संबंधित हैं, जो कि अभिशाप देती हैं। तो यहाँ पर उन देवियों की तरह से जैसे कि वो तेज़ अभिशाप दे रही हों, कर्जिस दे रही हों, fall upon Phatik and his followers, तो यहाँ पर वो रोता चीखता चिल्लाता उठा, ऐसा आप समझ सकते हैं। ही रश्ड, ही रश्ड वह तेज़ी से लपका, एट फटीक, फटीक पर, and scratched his face and beat him, उसे उसका चेहरा उसने खरोंच डाला और उसे पीट डाला, एंड किक्ड हिम, उसमें लातें चलाई, एंड देन और उसके बाद वेंट क्राइंग होम, रोता हुआ घर चला गया। अब आप देख लीजिए छोटा बच्चा है और क्या हुआ, छोटे ने पीटा भी, मारा भी और रोता हुआ अब मम्मी से शिकायत के लिए चल पड़ा, क्योंकि अब मम्मी मारेंगी। This first act of the drama was over. इस तरह से फटीक की इस शरारत से भरी भरी हुई जीवन का ये जो पार्ट था, यहाँ पर पहला पार्ट पूरा होता है। स्टूडेंट्स अगले पार्ट्स को देखने के लिए प्लीज़ कंटिन्यू रखिए, वॉच करना, अंडरस्टैंड करना, अटेंड करना और ऐसी क्लासेस ऑफ इंग्लिश लैंग्वेज को। और प्लीज़ सबसे पहले लेक्चर्स अवेल करने के लिए सब्सक्राइब कीजिए
हमारे channel Oracy classes of English language को। हमारे असाइनमेंट्स स्टूडेंट्स हमारे इंस्टा पर पड़े हुए हैं और इंस्टा से रिलेटेड एड्रेस हमारे डिस्क्रिप्शन बॉक्स में है। धन्यवाद।